अन्जिनी एक दिन सुबा सुबा अपनी कमरे में तयार हो रही होती है तब यूसकी छोटी बहुत सिया, चाये लेकर उसकी कमरे में जाती है और बोलती है क्या बात है माझी, इतना बंठन की कहा जा रही है आपके सवारी तो से क्या मतलब तो अपने काम से काम रख तो मेरी बहू है सास नहीं जैसे सवाल जवाब कर रही है कि मैं कहां जा रही हूँ, कहां नहीं माजी, मैं देख रही हूँ आजकल आप मुझसे बिलकुल भी सीदे मूँ बात नहीं करती आप अपनी हरकते सुधार लीजिए मैं इस घर की बहू हूँ, नौकरानी नहीं अच्छा तो आप तू मुझे समझाए कि मुझे कैसे बात करने चाहिए, कैसे नहीं बिल्कुल बताऊंगी क्योंकि मैं आपकी बड़ी बहू काजल भावी की तरह नहीं हूँ जिनकी कमाई पर आप आश कर रही है मैं उन्हें सब बता दूँगी आपके जितने भी कारनामे हैं कि आप कैसे उन्हें पागल बनाकर उनकी कमाई का इस्तमाल करती है बस दिखा दी तुने अपनी उकाद यही उमीद भी थी मुझे तुझ से गलती मेरी थी जो मैंने तेरे उपर विश्वास किया तुझे सब बताया आगे से मैं तुझे कुछ नहीं बताऊंगी और ना ही कुछ दूँगी अरे यह तो मैंने गुस्से में अपना ही काम बिगाल लिया अब माजी को मनाना पड़ेगा माजी आप तो गुस्सा हो गई मुझे तो बस आपके चिंता हो रही थी इसलिए मैंने ये सब बोला आ गई ना लाइन पर तू आज कल सीदे मु किसी को बात ही समझ नहीं आती है अब जाके काम कर बढ़े आई मुसे सवाल जबाब करने वाली अंजनी शीशे की तरफ देखकर अपने बाल सवाडने लगती है और सीय वहाँ से चली जाती है कुछ देर बाद अंजनी अपने कबरे से निकल कर बहाँ जा रही होती है कि तब ये उसकी बड़ी बहु काजल उसे पीचे से अवाज दे कर हॉल में ही रोक लीती है मा जी जरा मेरी बात सुनिये मुझे आपसे कुछ काम था अब इसको क्या काम है मुसे वैसे ही मुझे देर हो रही है अब ये और मुझे बातों में फसा लेगी बोल बहु क्या हुआ मा जी आप इतना तयार होकर जाएंगी थेरेपिस्ट के पास थोड़ा ओड़नी हो गया ऐसे लग रहा है जैसे किसी फंक्शन में जा रही हो बहु तूने बिलकुल सही बोला मैं पहले फंक्शन में ही जा रही हूँ उसके बाद थेरेपिस्ट के पास जाओंगी बगल में तेरी मौसी का घर है वही से कपड़े चेंज कर लूँगी ठीक है मा जी जहां जाना अराम से जाना आपको कल गले में बहुत दर्द हो रहा था हाँ बहु बहुत दर्द है और अब भी हो रहा है लेकिन क्या करूँ तेरी मौसी बुला रही है तो जाना ही पड़ेगा ठीक है मा जी कोई बात नहीं आप चली जाएए लेकिन एक मिनट रुके मैं बस अभी आती हूँ काचल इतना कहकर अपनी कमरी में जाती है और कुछ पैसे लेकर वापस हौल में आकर अपनी सास को पैसे देती है बहु तू ये पैसे क्यों दे रही है मुझे इसकी क्या जरुत है मुझे मा जी रख लीजिए उस दिन आपने मांगा था लेकिन उस समय मेरे पास नहीं था लेकिन आज तो है इसलिए दे रही हूँ आपको काम लग सकता है बहु तु मेरे बारे में कितना सोचती है तेरे जैसी बहु पाकर तो मेरे भाग खुल गए मा जी किसमत तो मेरी अच्छी है जो मुझे आप जैसी सास मिली है अब आप जाये वरना देर हो जाएगी हाँ बहु बहुत देर हो जाएगी तु भी समय से ऑफिस चली जाएओ अंजनी इतना कहकर चली चाती है पहली वो अपनी दोस्तों के साथ मिलकर रेस्टोरेंट में खाना खाने जाती है फिर पिच्चर देखने चाती है लेकिन डॉक्टर के पास जाती ही नहीं है देन योहीं बीटते हैं अंजनी आई दिन अपनी बड़ी बहु के पैसे लेकर उन पर एश किया करती थी यह सब चीजे उसकी छोटी बहु को अच्छा नहीं लगता था क्योंकि जूट बोलने और बड़ी बहु की कमाई लेने के लिए वा अपनी छोटी बहु को साथ रखती थी लेकिन पैसे मिलते ही उसे बगल कर देती थी एक दिन उसी की छोटी बहु उसके पास आती है मा जी मेरी बहन की ननद की शादी है आप मेर ले एक सोने का हार बनवा दीजिए मैं भी सोने का हार पहन कर जाना चाहती हूँ हार वो भी सोने का शाकल देखिए तुने अपनी कहीं से सोने का हार पहनने वाली नहीं लग रही मा जी अब आपका बहुत हो रहा है जिठानी जी की कमाई पर आपको ज्यादा ही आश कर रही है जब उन्हें पैसे लेने होते है तब तो आप तुरंत मुझे अपने साथ ले लेती है लेकिन जैसे ही पैसे मिल जाते हैं मुझे बगल में कर देती है इस्तमाल करने के बाद वेस्ट पेपर फेक देना चाहिए और तु मेरे लिए वही है अगर तुझे इतना ही सोने का हार पहनने का शौक लग रहा है तो अपने पती को बोलना जो घर के जिम्मेदारी से बचने के लिए बाहर पढ़ने के बहाने से जा रहा है बड़ी बहु नहीं होती तो भीक मांगने की नोवताती मेरे बड़े बेटे के मने के बाद आज बड़ी तारिफ कर रही है आप अपनी बड़ी बहु की वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि आपको उनकी कमाई पर आश करनी है लेकिन अगर उन्हें पता चल गया कि उनकी कमाई पर आश करने के लिए आपने उनके बच्चे को भी मार दिया था उन्हें गलत दवा पिला कर तो वो आपको अपनी कमाई की एक फूटी कोड़ी नहीं देंगी घर छोड़ कर और चली जाएंगी अच्छा और ये बात उसे बताएगा कौन मैं बताऊंगी सब बताऊंगी क्योंकि आप मुझे कुछ नहीं दे रही है अब मुझे भी तो अपने फाइदे के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा न फिर सोचो आपको क्या होगा अपने बाप कमच से का तुझे जो करना है जाके कर ले बैसे तो आप बाप नहीं मा है लेकिन अगर आपने मुझे अपनी बेहन के याँ जाने से पहले सोने का हार बनवा के नहीं दिया तो मैं जरूर जटानी जी को सब बता दूँगी और मेरे पास आपके इस कारणामे का वीडियो भी है, बाकी मर्जी है आपकी सिया की बात सुनकर अंजनी थोड़ी से परिशान हो जाती है और अगले दिन सुनार किया जाकर सुनी का हार का ओडर दे आती है कुछ टाइम बास सुनार सोनी का हार लेकर घर आता है और काजल से बोलता है बहू तुमारी सास कहा है दिखाई नहीं दे रही बैठी है अंकल जी माजी बस अभी थोड़ी देर पहले बाहर गई है पूरे दिन घर में बैठे बैठे परिशान हो जाती है कोई खास काम है क्या बहू वो तुमारी सास मेरे यहां हार का ओरडर देने आई थी बहुत जल्दी में थी कह रही थी कि उन्हें ये हार अपनी बहू के लिए चाहिए और बहुत जल्दी चाहिए तो मैं सारा काम धाम छोड़कर पहले ये हार देने के लिए आ गया अंकल जी मैं गलत नहीं हूँ तो ये हार वही है ना जब मैं आपके दुकान पर आई थी उनके साथ तब मुझे पसंद आया था ये बुद्धी बहुत तेज है तुमारी आ बहु ये वही हार है मुझे भी याद था तबी मैंने भी ये हार बनवाया मुझे लगता है तुमारी सास को भी याद है तबी उन्होंने बोला था कि मैंने ये हार बहु के लिए बनवाया है हाँ हो सकता है क्योंकि उस समय वो भी वही थी मेरी सास मेरी कितनी चिंता करती है अभी मेरे जनम दिन में कुछ दिन है लेकिन गिफ्ट पहले ही बनवा लिया हाँ पहू चलो अब मैं चलता हूँ बहुत देर हो गई है अंकल जी पैठी है ना माजी आती होंगी मिलने ना आप उन से बहू तुकान पर बहुत काम है वो तो मुझे ये हार अरजेंट में देना था इसलिए मुझे आना पड़ा और अब इसका सामान था मैंने उन्हें दे दिया तो बात खत्म हो गई सुनार इतना कहकर मासे चला जाता है काजल और सुनार की सारी बाते सिया सुन लेती है जिसे सुनकर उसका मुझ गुसे से लाल हो जाता है और वो काजल के पास जाकर उससे हार छीन लेती है ये तुम क्या कर रही हो सिया ये हार मुझे वापस करो यहार मेरा है नहीं, मैं नहीं दूंगी एक विद्वा होकर आप क्या करेंगी इस हार का मैं यहार आपको नहीं दूंगी किसके लिए आप यहार पहनेंगी आपको देखने वाला कौन है सिया, तमीज से बात करो यहार मेरी सास ने मेरे लिए बनवाया है मैं इसे किसी को नहीं दूंगी जिठानी जी जो आप ये अपनी सास के गुण गा रही है न उस लायक नहीं है वो उन्होंने तो अपनी लालच के चकर में आप से आपका जीने का सहारा ही छील लिया ये क्या भोल रही हो तुम साफ साफ बोलो आपकी कमाई किसी और मेना बढ़ जाए इस चकर में उन्होंने आपको गलत दवा दे कर आपके बच्चे को ही मार दिया ताकि आप जिन्दगी बर कमाओ और वो आराम से उस पर आश करें ये सुनकर तो मानू काजल के होशी उड़ जाते हैं और वो बिना कुछ बोले कमरे में चली जाती है तब एंजनिमा आती है और सिया के हाथ में हार देखकर बोलती है मिल गया बहू तुझे तेरा हार मुझे सुनार का फोन आया है उसने हार बहू को दे दिया था मा जी ये हार मेरे लिए था हाँ बहू ये हार तेरे लिए ही है इसलिए नहीं कि मुझे तेरी जठानी से अपने कारणा में छुपाने है वो तो मुझे पता है कि तुम मुझे कुछ भी बोल दे लेकिन उससे कुछ नहीं कहेगी मा जी लेकिन मैंने तो गलत कम्में आकर जठानी जी को सबसच बोल दिया मुझे लगा आपने ये हर जठानी जी के लिए बनवाया है सिया अंजनी को अपनी मुर्खता के बारे में बता ही रही होती है कि तबी काजल अपना सामान लेकर आती है और अपनी सास को खरी खुटी सुना कर वहाँ से हमेशा के लिए चली जाती है और दोना सास बहु अपना सर पकड़ कर हॉल में ही बैट जाते है रिंकु को राखी सावन के प्रती इतनी दिवानगी थी उसे राखी सावन का दूसरा रूपी कहा जाता था येकिन ख्या किया जा सकता है रिंकु की सास अपनी बहु के मंजूली का रूप से इतना डरती थी कि वो रिंकु के खिलाब एक आवास दख नहीं उठा पाती थी तो क्या आंत में कोकिल अपनी बहु को वदल पाती है या नहीं जानेंगे आज के इस कहानी में रिंकू राकी सावन्त के बेबाक अंदाज की फैन थी अब ऐसे में रिंकू की बेबाकी का अंदाज भी राकी सावन्त से मेल खाता था एक रोज रिंकू मारकेट जाती है और पान की दुकान पर जाकर पानवाले से कहती है पानवाले भहिया एक पान बना दो और आपको खाना है यह घर ले जाना है तेरे को क्या लगता है और तु तो पान नहीं खा सकती अब तु रिंकु को चैलेंज करेगा और मैडम जी नहीं नहीं मैं आपको पेचान नहीं पाया आप तो हमारे शेहर की शान है शान चल अभी काम पर ध्यान दे, औरत देखी नहीं कि कोई बहाने का मौका नहीं छोड़ते रिंकु को कोई भी कुछ भी बोल कर चला जाए या उसे औरत कहे, ये उसे बरदाश नहीं था तभी रिंकु मार्केट से लोट रही होती है और एक लड़का जो की बाइट से जा रहा होता है, वो रिंकु से कहता है अंटी, वो आपकी सारी का पल्लू ओए, तेरे घर में मा बहन नहीं है, बेटी नहीं है, जो तुने मुझ पर रिंकु पर लाइन मारी अरे, उपर से मुझे अंटी बोला तेरी मा, तेरी बीवी आंटी, तेरा पूरा खांदान औरतों का आंटी से भराओगा, तो पापा बनने से पहले गंजा हो जाएगा अरे, मेरी मा, मैंने आपको लाइन नहीं मारी है, आपके सारी का पल्लू उस कुट्टे ने पकद रखा है ये सुनकर, जैसे ही रिंकू अपने पीछे देखती है, तो सच में कुट्टा उसकी सारी का पल्लू पकड़े खड़ा था ऐसे में रिंकू ये देखकर इधर उधर भागने लगती है, और उस लड़के को कहती है तुझे तो बोलना चाहिए ना, कि मेरे पीछे कुट्टा है, कमीने तुझे तो मैं देख लूँगी अहाँ, चल चल, पहले ने इस कुट्टे से अपना पीछा चुड़वा, उसके बाद न, मुझे देख लियो, बड़ी आईशानी अब जैसे तैसे रिंकू, उस कुट्टे से अपना पीछा चुड़वाती है, और भागते हुए घर पहुचती है और अपने हॉल में जाकर, हाथ पैल फैलाकर, खाफते हुए पढ़ जाती है ये देखकर रिंकू की सास कोकिला रिंकू से घहती है आज फिर कोई नया कान करके आई है क्या, मुझे इसे मार्केट जाने ही नहीं देना चाहिए था मा जी क्या बताऊं आपको, मेरे पीछे एक कुट्टा पड़िया था और वो मेरे साड़ी के पल्लू को अपने दास से पकड़े हुए था अच्छा है, कल तक तो महले के लॉंडे तेरी साड़ी का पल्लू पकड़ कर तुझे घर छोड़ जाया करते थे अब कुट्टे को भी तुझ में तो कुछ नजर आया ही होगा, जो उसने तेरी साड़ी का पल्लू पकड़ लिया आप कहना क्या चाहती है, यब कुट्टो को भी मुझे में इंटरस्ट आने लगा है वो तो कुट्टे ही जाने, ना जाने उस बेजुबान को तुझ पर क्या दिख गया देश याम कोकिला की पडोसन विमला कोकिला के घर आती है और कोकिला से कहती है कोकिला कहां है तेरी राकी सावन के डुपलीकेट बहू पता है उसने आज महले में लॉंड को क्या कहा है देख विमला इसकी बाते मुझे जानने में कोई दिल चस्पी नहीं है लेकिन महले के लड़कों के जिंदिगी का सवाल है बता क्या किया इसने इसने कांता की पोती को तोफी दले होगी तो कांता का बेटा तेरी बहु से कह रहा था कि रिंगु भावी आपका दिल बहुत बढ़ा है लेकिन पता है तेरी बहु ने क्या कहा तेरी बहु ने कहा कि मेरा दिल ही नहीं मेरा तो सब कुछ बड़ा है दिखता नहीं क्या राम राम ना जाने कैसे औरत को प्याह लाया है मेरा बेटा एक नंबर की कुलक्षणी है ये फिर जाते जाते बोली मेरा किडनी फेपडा लीबर की बात की मैंने और यहां से मुस्कुराते हुए चली गई विमला मैं तो इस औरत के रोज रोज की शिकायत उसे परेशान हूँ कल की ही बात है पान वाली के दुकान पर राम लाल को देखा है न हाँ वो बुढधा जिसके आखरी दिन चल रहे हैं मुझ को दात नहीं पैरों में जान नहीं और चलता है ऐसा लगता है जैसे मुर्दों का सरदार कबर से निकर कर चल रहा है हाँ हाँ वही बुढधा उसने रिंकु को देखा होगा इसने डीपकट ब्लाउस पहना था और इसने उस बुढधे को कहा होगा कि यहां क्या देख रहा है यह सब तेरे लिए थोड़ी बनाया है मुहमत दात नहीं और चला मुझे लाइन मारने जा जाकर कबर मैं सोजा कम से कम तुझे मुक्ति तो मिलेगी बता उसकी बुढ़िया तो घर आ गई होगी लड़ने के लिए लड़ने की बात करती है बहुत हंगामा करके गई है वो तो और उपर से बोली अपनी बहु को समझा ले भले ही मेरे बुढ़े की उम्र हो गई है लिकिन जवानी अभी भी बाकी है अब विमला के जाने के बाद दिंकू अपनी सास को देख कर कहती है क्यों माजी हो गई मेरी चगली इस विमला की बच्ची को तो मैं देख लूँगी पहले आपको तो निप्टा लू क्या कह रही थी आप कुल लक्षी नी अरे बहु विमला आय थी मुझे तेरे बार में भड़काने के लिए मैंने भी कह दिया कैसी बात कर रही है तू मेरी बहु तो कुल की लक्षमी है तू तो सखामखाई बदनाम कर रही है अच्छा माजी ऐसा कहा आपने तभी तो आपके पैर कहां परे है ना चलो कोई बात नहीं माजी डरो नहीं नहीं बनूँगी मैं रात में मंजलिका हाँ बहु अब तु जा आराम कर ले जाकर इतना बोलकर जैसे ही रिंकु वहां से जाती है तैसे ही कोकिला सोफी पर बैठ कर खुद से कहती है फे भगवान बचा लिया अपने मुझे इस ओरत से ना जाने आज फिर इसका मूड बना हुआ ता मौंजलिका बनने का पिछली बार ऐसे ही विमला की बात सुनकर मुझे सोने नहीं दिया था रात में इस ओरत ने मौंजलिका बनका छाती पर चड़कर ब और तेरे भाई साब भी लेकिन भाई साब को जुरत नहीं पड़ती अब समझ गया ना तो निकल यहां से यह बात बैठी हुई कोकिला सं रही थी और दूद वाले के जाने के बाद वो अपनी बहु से कहती है इतना ही क्यों बताया तुने दूद वाले को और भी बता देती तेरी पहली सुहाग रात बच्चु की प्लैनिंग कैसे करेगी यह भी बताना था क्या माजी अच्छा कल बता दूगी सही कहती है विमला मेरी बहुर आखे सावनती है सारी हरकते मैच करती है तुम दोनों की कुछ देर बाद कोकिला अपनी बहु को ढून रही होती है लेकि विमला के बेटे रोहित से कह रही होती है और चिकने लगता है आज विमला अंटी घर पर नहीं है नहीं है ना रिंकु भावी लेकिन मुझे लगता है भाई साप घर पर नहीं है तभी तो आपने हम जैसे पर नदर मारी भाई साप के होने ना होने से क्या फरक पड़ता है उनमें तो रोमेंस का आर भी नहीं है। अच्छा भावी, तभी तो आज आप छत पर कबूतरों को दाना डाल रही हो। लेकिन कोई कबूतर फस्ताई तो नहीं है। तभी कोईकिला ये सब सुन कर अपनी बहु जिंकू से कहती है। बहु कबूतरों को दाना डाल लिया हो तो अपनी सास के भी सुनले, मा जी आप कब आई, मैंने तो आपको देखा ही नहीं बहु जब तो अपने घर के कबूतरों को छोड़ बाहर के कबूतरों को फसा रही थी तब ही आई हूँ और ये विमला को आज आने दे उसकी खैर नहीं कुछ समय बाद विमला के घर कोकिला का जाना होता है और कोकिला विमला को देखकर कह दी है विमला मैं तुझे ये कहने आई थी कि मेरे घर के तितली के तो पर कट नहीं सकते तू अपने घर के कबुतरों को समाल ले, मेरी बहुपर डोरे नडाले अच्छा तब ही तो कहूं, आज नवाव जादे को छतकी सफाई का ध्यान कैसे आया मैं जा रही थी तो मुझ से बोला, लाओ ना, मैं साफ कर दू और मुझे क्या पता था, वहाँ तो कुछ और ही चल रहा था इतना बोलकर विमला अपने बेटे रोहित को जाडू से मारने लगती है और मारते हुए कहती है, जो 20 साल में खुद का कच्छा नहीं धो पाया वो आज चतके सफाई कर रहा था, वो भी उस रिंकू के चक्कर में जिस पर महले के हर छिचोरे का दिल आया हुआ है और तेरा नंबर कब लगेगा, ये तुझे खुद को भी नहीं पता और चला है तू और तो पर लाइन मारने मा क्यों मार रही हो, कोकिला अंटी अपनी बहु को भी तो समझा सकती है मैं तो महले के लड़कों के जिंदिके बचा रही हूँ बाकि तुम्हारी मर्जी, तुम रिंकों के लिए जान दे दो या नस काट लो वो किसी की नहीं है, खुद की भी नहीं है वो तो ये थी कोकिला की राखी सावन की दिवानी बहु जो राखी सावन से भी दस कदम आगे थी लेकिन बेचारी कोकिला कर भी क्या सकती थी अपनी बहु का और अगर वो कुछ बोलती तो रिंकू बन जाती थी रात को मंजुली का जिसके डर से बिचारी कोकिला चुप रह जाया करती थी गोल मटोल गोलावती अपने बेते गौतम के रिष्टे के लिए पूरे परिवार के साथ लड़की वालों के घर पहुचती है जहां लड़की के मा इमर्ती सभी के हटे कटे शरीर को देखकर हैरान रह जाती है और हाथ में पकड़ी चाय की ट्रे को देखकर मन में गह दी है हाई दया ये किन पहलवानों के घर से रिष्टा आया है मेरी कोमल के लिए अभी इनको कप में चाय दू या बाल्टी में अरे बेहन जी क्या सोचने लगी चाय रग दो ठंडी हो जाएगी वरना हाँ हाँ कांता बेहन ने बताय था आपके परिवार के बारे में बहुत नाम आपके परिवार का खुद के कंपनी भी है हाँ बेहन जी बिलकुल उचर खाते पीते खांदान से है वो तो देखने से ही पता चल रहा है अब अपने गौतम बेटे के लिए कच्छी लड़की की तलाश में है ऐसा नहीं है कि कोई लड़की नहीं मिली बलकि हमें ही कोई पसंद नहीं आई अब देखिए हम खाते पीते हटे कटे लोग तो बहुँ भी थोड़ी हटी कटी ही होनी चाहिए ना पिर तो मेरी कोमल का रिष्टा यहां होने से रहा क्योंकि कहां वो और कहां ये बहन जी अभी बिटिया को बुला लीजिए मा पापा देखो लड़की जैसी भी हो हां कर देना वैसे ही लड़किया मुझे छोटा हाती कह करना ना पसंद कर देती है गोतम बोल ही रहा था कि तभी इमर्थी अपनी बीटी कोमल को लिए वहां आती है पतली दुबली कोमल को देखकर लड़के वाले उसे घोरने लगते हैं इसलिए नहीं कि वो खुपसूरत थी बलकि इसलिए क्योंकि वो बहुत ही पतली थी तभी गोला देवी कहती है यही आपकी बेटी कोमल है जी बहन जी वो क्या है ने कुछ दिनों पर थोड़ी तबियत खराब हो गई थी इसलिए इसको वजन घटिया थोड़ा थोड़ा घटा है हमें तो लग रहा है थोड़ा ही बचाए अरे वजन में क्या रखा है इनसान का व्यवार ठीक होना चाहिए आप खड़ी क्यों है कोमल जी बैट जाइए जी मेरा भी यही मानना है कुछ देर दोनों पक्षों में बातचीत होती है और सभी लड़का लड़की के फैसले का इंतिजार करते है तब ही कोमल कहती है माँ मैं इस शादी के लिए तयार हूँ पक्का ना बेटी तो इस मोटे ससुराल में रह तो पाएगी न माँ अभी मैं पतली हूँ तो क्या ससुराल भी पतली लोगों का ही मिलेगा देखो मेरा रिष्टा हो रहा है न वही बहुत है अब मिया बेवी राजी तो क्या कर लेती माँ जी गौतम और कोमल की हाँ कहते ही दोनों परिवार वाले एक दूसरे को मिठाईयां खिलाते है और कुछ ही समय में दोनों की शादी का देना आता है दोनों मंडप में आते हैं और शादी की रस्मों के लिए गौतम वेदी पर बैठता है तो वेदी उसके मुकाबले छोटी होने के कारण वो आधा जमीन की तरफ तो आधा वेदी पर बैठा हुआ था तब ही वो कहता है सासुमा वेदी थोड़ी छोटी नहीं है कुछी देर में पूरे विधे विधान के साथ गौतम और कोमल की शादी हो जाती है और वो शादी के बंदन में बन जाते हैं और इस तरह पतली कमसिन कोमल अपनी मोटी ससुराल में ग्रह परवेश की रसम कर कदम रखती है ऐसे ही दिन निकलते हैं एक रोज नाश्टे के समय गुलो लाल कोमल से कहता है बहु जरा मक्खल लगा कर दो पराठे और देना दो पराठे और ससुजी अभी तो अपने चार खाए हैं दिखी सादा खाने से आपको ऐसे डीटी की दिक्कत हो सकती है अरी बहु इन्हे कोई दिक्कत नहीं होती तु अपनी बोल कि तुझे ज़्यादा पराठे बनाने तो भारी नहीं पड़ रहे ना कैसी बात कर रही हैं सासुमा माना मैं खाती कम हूँ लेकिन काम में काम जोरी नहीं कहती ये लिजे ससुजी पराठे अच्छा बहु मैं कह रही थी जल्दी से तयार हो जा आज तुम दोनों को मंदिर जाना है भगवान और पुजारी जी का आशिरवाद लेने हाँ सासुमा बस मैं अब भी तयार होकर आती हूँ कुछ ही देड में तीनों कार में बैठकर मंदिर जाने के लिए निकल जाते है वहाँ विशेश आर्ती और पूजा करके दोनों पुजारी का आशिरवाद लेते हैं और फिर गोदम वहाँ से ओफिस के लिए निकल जाता है घर लोटते हुए रास्टे में उन्हें उसके महले में रहने वाली सुन्ती मिलती है तो दोनों सास बहु को देखकर वो कहती है कैसी है गोलवती और ये सूखी सी लकडी कौन है तेरे साथ सूखी लकडी नहीं मैं इनकी बहु कोमल हूँ आंटी अच्छा तो ये है तेरी बहु वो मैं मूँ दिखाई में आई नहीं थी ना इसलिए मुझे पता नहीं पर अब पता चल रहा है कि महले की औरते वो बात क्यों कह रही थी बात कैसी बात वही कि पतली बहु का मोटा ससुराल मतलब आब ससुराल वाले इतने खाते पीते मोटे हटे खाते हैं लेकिन बहु बहु जाडू की सीख सी ले आए अरे तो मेरी बहु हमेशा ऐसी पतली सुखडी थोड़ी रहेगी अरे वो भी खाते पीते घर की बहु है हाँ हाँ वो तो है ही मैं तो बस वही बता रही थी जो लोग कह रहे थी चलो चलती हूं मैं तुम दोनों सास बहु को दे क्यों आई और यह हर्सकर क्यों गई मोटा शरी और उससे भी मोटी पुथी हर्सकर नहीं आपको कद्दू और मुझे गवारफली कहकर मजाग बना कर गई है हम सास बहु का चलिए अब तब भी सास बहु अपने घर चली जाती है समय बेदता है धीरे धीरे कोमल भी अपने स चर्ट के बटन लगा रहा था लेकिन उसके मोटापे के कारण वो एक बटन लगाता तो दूसरा खुल जाता तब ही कोमल नाश्ता लेकर वहां आती है और उसका ये हाल देखकर कहती है बस अब यही तहोगा मोटापे के कारण कपड़े भी शरी पर रुखने को राजी नही बता अब तो तुम्हें डबल एक्सेल शर्ट भी छोटी हो रही है देखों मेरी मानों बढ़ता वजन बिमारिया लाता है आहां समझ गया अभी नाश्ता कर लूँ जी नहीं ये नाश्ता मैं अपनी लिलाई हूँ आप तो आज बिना नाश्ते के ही जाओ अरे अरे कोमल न नाश्ता वापस लेकर वहां से चली जाती है और ना सिर्फ गोतम को बल्कि अपने साससूर को भी वो यही सलहा दिया करती थी लेकिन सब ही उसकी बात को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करती एक रोज संड़े के दिन दोफैर के खाने में कोमल सब के लिए खि तोस्दिया बहू हाँ यह खिट्डी विचडी में कोई स्वाद नहीं होता हा तो ख मेरा बेटा छोटा हाथी तो तो उसके सामने गिलहरी मालूम पड़ती है बस कीजी आप लोग, अरे क्या मोटा पतला लगा रखा है कुमल तुम्हें हमारी सेहत की फिक्र है, मानते हैं लेकिन हम भी तो धीरे-धीरे अपने खाने की आदत में कंट्रोल कर सकते हैं न, इसलिए अपने इन मोटे ससुराल वालों को थोड़ा समय दो हाँ बहु, और देख तू भी तो पतली है, लेकिन हमने कभी तुझे अपने जैसा बनाने की कोशिश नहीं की न, अब लोगों का क्या है, वो पतली बहु का मोटा ससुराल कहते हैं, पर उन्हें क्या पता, कि तुझे अपने इस मोटे ससुराल में किसी बात की कमी नहीं है और एक साथ मिलकर खिचड़ी खाते हैं और इस तरह कोमल अब अपने ससुराल वालों की खुशियों पर ज्यादा ध्यान देती ना कि लोगों की बातों पर दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा